Hello friends, golden era education में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं जनरल साइंस समान विज्ञान में बायोलॉजी का क्वेश्चन, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिए। जो स्टूडेंट नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त होगा और आप उस वीडियो का लाभ ले पाइएगा। दोस्तों, बायोलॉजी का क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले कल के वीडियो में हम आप लोगों को दो क्विज का क्वेश्चन दिए थे, जिसको डिस्कस कर लेते। पहला क्वेश्चन है, हेनरी किसका मात्रक है? दोस्तों, हेनरी एक अमेरिकी साइंटिस्ट थे जिन्होंने विद्युत चुंबकीय प्रेरकत्व की खोज की थी। तो हेनरी जो मात्रक होगा प्रेरक इंडक्टेंस का। साथ ही दोस्तों, धारिता जो है, धारिता विद्युत धारिता की इकाई होता है फैराड। इसके बाद है आवृत्ति, तो आवृत्ति का हर्ट्ज। तो हमारा जो आंसर होगा सी ऑप्शन प्रेरकत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर माह में सूरज की रोशनी सबसे अधिक कहाँ प्राप्त होगी? दोस्तों, मान लीजिए एक पृथ्वी है और दोस्तों पृथ्वी के बीचों बीच एक रेखा है, विषुवत रेखा। पृथ्वी के दो भागों में बांटते हैं, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में। इसको विषुवत रेखा इक्वेटर कहते हैं। और दोस्तों विषुवत रेखा से साढ़े तेईस डिग्री ऊपर जो है नॉर्थ में कर्क रेखा, इसको कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कर्क रेखा। और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में मकर रेखा है, इसको कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। दोस्तों 22 दिसंबर को जो सूरज की रोशनी है, सूरज की किरण लंबवत पड़ती है मकर रेखा पर, यानी कि यहाँ पर लंबवत पड़ती है। और भारत का जो लोकेशन है, कर्क रेखा भारत को बीचों बीच दो भागों में बांटता है, तो भारत का लोकेशन यहाँ पर हो गया। सबसे दक्षिण में कन्याकुमारी यहाँ पर हो गया। तो दोस्तों मकर रेखा से भारत का जो पार्ट नज़दीक रहेगा वहाँ पर सूरज की रोशनी सीधे पड़ेगी। तो मकर रेखा से नज़दीक यानी कन्याकुमारी है, यहाँ से यहाँ ये दक्षिणी भाग सबसे नज़दीक है। तो हमारा जो आंसर होगा कन्याकुमारी। लेह सबसे ऊपर में जम्मू कश्मीर में, कोलकाता यहाँ पर है पूरब में, इसके बाद पुणे है तो पुणे वेस्ट में पश्चिम और दक्षिण में है। तो हमारा जो सबसे नज़दीक का पार्ट है कन्याकुमारी, जो पूरे दक्षिण में तमिलनाडु राज्य में है। तो आंसर कन्याकुमारी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनुवांशिक इकाई है, जो बायोलॉजी का क्वेश्चन है। तो दोस्तों अनुवांशिक जो इकाई है जीन, इसका जो आंसर होगा जीन। और अनुवांशिक का पिता, जेनेटिक्स का जो फादर है ग्रेगरी जॉन मेंडल को कहते हैं। मेंडल ने सबसे पहले मटर के पौधे पर अपना प्रयोग किया था अनुवांशिकी के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोशिका गतिविधियां नियंत्रित की जा सकती है। दोस्तों न्यूक्लियस द्वारा कोशिका की गतिविधियां नियंत्रित की जा सकती है, न्यूक्लियस यानी केंद्रक के द्वारा। यह कोशिका का एक महत्वपूर्ण कोशिकांग है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है श्वसन है। तो दोस्तों श्वसन एक अपचयन कैटाबोलिक प्रक्रिया है। श्वसन दो प्रकार के होते हैं, ऑक्सी श्वसन और अनॉक्सी श्वसन। ऑक्सी श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, प्रेजेंट रहता है ऑक्सीजन, और अनॉक्सी श्वसन में ऑक्सीजन अनुपस्थिति में होता है, यानी एब्सेंट रहता है।
हमारा जो आंसर होगा ए ऑप्शन अपचयन कैटाबॉलिक प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक है। दोस्तों आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जो जनक है जोसेफ लिस्टर और एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीका का खोज किया, विलियम हार्वे रक्त संचरण और लुई पाश्चर ने दूध का पाश्चीकरण, साथ ही रेबीज का टीका भी लुई पाश्चर के द्वारा खोज किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? तो दोस्तों जीवाणु के कारण जो रोग होता है हैजा रोग, जो जलजनित बीमारी है। इसके बाद पेचिश जो है प्रोटोजोआ के कारण होता है, इन्फ्लुएंजा वायरस के कारण और चेचक जो है वायरस के कारण होता है। तो हमारा जो आंसर होगा हैजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरासीटामोल उपयोग में लाया जाता है। तो दोस्तों पैरासीटामोल का जो उपयोग किया जाता है शरीर के दर्द निवारण में, साथ ही बुखार को कम करने के लिए। इसे एंटीपायरेटिक यानी जवारनाशक भी कहते हैं। तो हमारा जो सही आंसर होगा शरीर के दर्द निवारण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्जलीकरण के दौरान शरीर में कौन से पदार्थ का क्षय होता है? तो दोस्तों निर्जलीकरण के दौरान जो शरीर में क्षय होता है सोडियम क्लोराइड NaCl का। ये गर्मी के समय में अक्सर होता है, इसमें ORS का घोल पिलाया जाता है, साथ ही पानी में नमक घोलकर पिलाया जाता है जिससे सोडियम क्लोराइड की मात्रा नियंत्रित हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया रोग प्रभावित करता है। दोस्तों मलेरिया रोग जो प्रभावित करता है प्लीहा को, इसको एस्प्लीन कहते हैं इंग्लिश में। मलेरिया रोग मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से होता है, जो प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ के कारण से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पनीर बनाने में किस किण्वक का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों पनीर बनाने के लिए रेनिन एंजाइम, रेनिन एक एंजाइम है, किण्वक का प्रयोग किया जाता है। जो हमारा सही आंसर होगा रेनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें कौन जिश्ती परीक्षा बायोप्सी को स्पष्ट करता है? दोस्तों हमारा जो आंसर होगा डी ऑप्शन, एक डॉक्टरी परीक्षण की तकनीकी जिसमें कोश तथा तंतुओं की सहायता ली जाती है। दोस्तों इस प्रोसेस में शरीर के जिस भाग को जांच करना रहता है उसके छोटा टुकड़ा काट कर निकाल लिया जाता है, इसके बाद उसका जांच किया जाता है बायोप्सी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदियों तालाबों आदि में पाए जाने वाले जलीय हरे पौधे को कहा जाता है। दोस्तों इसका जो आंसर होगा शैवाल। शैवाल को अलगी कहते हैं। शैवालों में हरित लवक पाया जाता है और यह स्वयं पोषी होता है, यह अपना भोजन स्वयं बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीट निम्नलिखित से संबंधित है। दोस्तों कीट जो संबंधित है आर्थ्रोपोडा से, हमारा जो आंसर होगा डी ऑप्शन आर्थ्रोपोडा। साथ ही इसके बाद है एनिलिडा, तो इससे केंचुआ संबंधित है एनिलिडा से, तो आर्थ्रोपोडा आप लोग याद रखिएगा कीट।
नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन विषाणु के द्वारा होने वाला बीमारी है? तो दोस्तों पोलियो विषाणु के द्वारा होता है। इसके बाद हैजा है तो हैजा बैक्टीरिया के द्वारा, टिटनस भी बैक्टीरिया के द्वारा और गोनेरिया है ये भी बैक्टीरिया के द्वारा होता है। तो हमारा जो आंसर होगा पोलियो। पोलियो का टीका का खोज जोनाल सॉल्क ई सॉल्क के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री ककड़ी सी कुकम्बर निम्नलिखित में किसे इंगित करता है? दोस्तों इसका जो आंसर होगा बी ऑप्शन, एक समुद्री अकशेरुकी इंटीब्रेट। दोस्तों इस जंतु में श्वसन वृक्ष पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूषित पानी के कारण कौन सा रोग नहीं होता? दोस्तों दूषित पानी के कारण से मिसल यानी खसरा नहीं होता, जो एक विषाणु जनित बीमारी है। हैजा, पीलिया, टाइफाइड ये सभी दूषित पानी के कारण से होता है, गंदे जल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें कौन सा रोग मच्छरों से होने वाला रोग नहीं है? दोस्तों घेंघा रोग आयोडीन की कमी से होता है। इसके बाद है डेंगू बुखार, डेंगू एक विषाणु जनित बीमारी है, ये एडिस एजिप्टी मच्छर के काटने से होता है। इसके बाद है मलेरिया, मलेरिया मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से होता है, जो प्रोटोजोआ जनित बीमारी है। इसके बाद है फाइलेरियासिस, ये सभी मच्छर के काटने से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किसकी कमी से दांत की बीमारी होती है? दोस्तों फ्लोरीन की कमी से दांत की बीमारी होती है। अगर फ्लोरीन की मात्रा पानी में अधिक रहता है तो फ्लोरोसिस बीमारी होता है, जिससे दांत झड़ने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटी रेबीज टीका कब दिया जाता है? तो दोस्तों ये कुत्ता के काटने से दिया जाता है। कुत्ते में एक, पागल कुत्ते में एक रेबीज वायरस पाया जाता है, जो कुत्ते काट लेते हैं तो मनुष्य में हाइड्रोफोबिया रोग होता है, और जब कुत्ता काटते हैं तो कुत्ते के काटने पर दिया जाता है। एंटी रेबीज टीका का जो खोज किया था लुई पाश्चर ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंसर अस्थि मज्जा के कौन से भाग को प्रभावित करता है? तो दोस्तों कैंसर जो प्रभावित करता है ल्यूकेमिया को, जो ब्लड कैंसर, ब्लड कैंसर जो होता है ल्यूकेमिया के कारण से होता है, जिसमें डब्ल्यू बी सी की मात्रा, वाइट ब्लड सेल की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धनु स्तंभ का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों धनु स्तंभ टिटनस बीमारी का नाम है, हिंदी नाम दिया हुआ, इसको धनुष टंकार भी कहते हैं, जो मिट्टी में रहने वाले बैक्टीरिया के कारण से होता है। बैक्टीरिया का नाम है क्लास्ट्रीडियम टेटनी। इससे मांसपेशी प्रभावित होता है और ये जो प्रवेश करता है घाव या धातु या लोहे के कील के चुभने से, या जो कटे हुए घाव रहते हैं, इसमें अगर मिट्टी का प्रवेश होता है, मिट्टी में रहने वाले बैक्टीरिया प्रवेश करता है, जिससे टिटनस बीमारी होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किस रोग में रोगाणु खुले घाव से होकर प्रवेश करते हैं? दोस्तों टिटनस से घाव, खुले घाव से मिट्टी में रहने वाले बैक्टीरिया क्लॉस्ट्रीडियम टेटनी प्रवेश करता है, जिससे टिटनस बीमारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी छूत की बीमारी नहीं है? तो दोस्तों हिस्ट्रिया एक मानसिक बीमारी है और इसके बाद है इन्फ्लुएंजा वायरस जनित बीमारी है जो मच्छर के काटने से होता है। इसके बाद है टाइफाइड तो जल जनित बीमारी है। इसके बाद चेचक वायरस जनित बीमारी है। तो हमारा जो आंसर होगा B option hysteria. Next question की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एपिडर्मिक रोग संबंधित है। तो दोस्तों एपिडर्मिक रोग त्वचा से, स्किन से संबंधित होता है, जिसमें स्किन फूल जाता है, चकता होने लगता है स्किन में। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इवनिंग में हम प्रत्येक रोज़ वीडियो अपलोड करते हैं तो आप प्रत्येक दिन देख सकते हैं। अगर आप लोगों को नोटिफिकेशन नहीं भी प्राप्त होता है तो आप चैनल को एक बार चेक कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों एग्जाम तक हम रेलवे का जितना भी प्रीवियस ईयर में साइंस का क्वेश्चन पूछा गया पूरा का डिस्कस कर देंगे। साथ ही और नए क्वेश्चन को भी शामिल करेंगे इसमें, जिससे आप लोगों का साइंस का पूरा क्वेश्चन एग्जाम में आप लोग सॉल्व कर पाए, एक भी क्वेश्चन आप लोगों का छूटे नहीं। तो आप रेगुलर रूप से वीडियो देखते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी जोड़ी गलत है? दोस्तों इसमें एक जानवर का नाम दिया हुआ और इससे रिलेटेड बीमारी है, जैसे पोलियो, बी ऑप्शन से डिस्कस कर ले, जैसे प्लेग है तो चूहा से प्लेग बीमारी फैलता है, प्लेग एक बैक्टीरिया जनित बीमारी है। इसके बाद है रेबीज कुत्ता, तो कुत्ता से कुत, पागल कुत्ते के काटने से रेबीज बीमारी फैलता है। रेबीज एक वायरस है और रेबीज का टीका लुई पास्चर ने खोज किया था, एंटी रेबीज का टीका। इसके बाद है टेप वर्म, तो सुअर से फैलता है टेप वर्म, और सुअर से स्वाइन फ्लू बीमारी भी फैलता है। तो हमारा जो आंसर होगा पोलियो बंदर। पोलियो जो बीमारी है वायरस जनित बीमारी है जो बंदर से नहीं फैलता है, तो हमारा जो सही आंसर होगा पोलियो। दोस्तों अब हम आप लोगों को दो क्विज का क्वेश्चन दे रहे हैं, जिससे सभी लोग बनाइएगा और कमेंट में ज़रूर आंसर बताइएगा। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम उसका सॉल्यूशन करेंगे। पहला क्वेश्चन है, मानव शरीर में किस अंग में शोध के कारण हेपेटाइटिस होता है? ऑप्शन है मस्तिष्क, हृदय, यकृत, गुर्दा। गुर्दा यानी किडनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके इलाज में कीमोथेरेपी उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों पहला ऑप्शन है कैंसर, दूसरा है ट्यूबरकुलोसिस, टीबी, हेपेटाइटिस है आर्थराइटिस। दोस्तों आप लोग सभी लोग कमेंट में इसका जवाब दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों।